कोरोना वाइरस के समंद में पुर्देश की सितीस प्रकार है विगत 24 घंटों में संक्रमन के 1277 नए मामले सामने आए हैं 1277 इसी अवदी में उपचारित होकर डिस्चार्ज होने वालों की संख्या 1330 है इस समय एक्टिव इंफेक्शन के केसे की कुल संख्या 16691 है और इन 16691 एक्टिव केस में से 7238 होम आइस्वलेशन में है और 1789 नीजी अस्पतालों में अपना इलाज करवा रहा है बाकी के सभी मरीज सरकार की निशुल्क L1, L2, L3 की विवस्था में विविन चिक स्यालेओं में भरती होकर अपना इलाज करवा रहे है संक्रमित होने के पश्चाथ जो आज तक उपचारित होकर डिस्चार्ज हुए है उनकी संख्या अब बढ़कर के 5,51,917 हो गई है और रिकवरी का प्रतिशत बढ़कर के अब 95.68 प्रतिशत हो गया है केस फेटलिटी रेट प्रदेश का 1.426 प्रतिशत चल रहा है कल प्रदेश में 1,27,219 सेंपल्स की जाच की गई है और अब तक कुल मिलाकर 2,26,92,833 सेंपल्स की जाच की जा चुकी है इस अंजीवनी पोर्टल पर कल 4,782 लोगों ने घर बैठे टेली कंसल्टेशन किया डॉक्टरों की राय प्राप्त की उनका प्रामर्श प्राप्त किया और अब तक कुल मिलाकर के अपने प्रदेश में अब ये संख्या आज 3,00,000 पार हो गई है सर्विलेंस की कारवाई के अंतरगत अब तक 1,76,710 इलाकों में 4,92,830 टीम दिवस के माध्यम से 3,06,78,496 घरों का सर्विलांस किया गया है और इनमें रहने वाले लोगों की संख्या 14,94,17,238 है अगर हम पिछले सब्ता को देखे 14 दिसंबर से 20 दिसंबर के सब्ता को तो इसमें प्रती दिन जो औसत केस आए अपने प्रदेश में उनकी संख्या है 1352 और अगर उसके हम पिछले सब्ता को देखे साथ दिसंबर से 13 दिसंबर के सब्ता को तो उसमें प्रती दिन औसत केस जो आए थे उस सब्ता में वो थे 1520 अर्थात लगभग 200 केस या 170 केस लगभग प्रती दिन पिछले सब्ता में उसके पिछले सब्ता की तुलना में कम आए प्रदेश में तो जो की ये बताता है कि संक्रमन का इस्तर नीचे आ रहा है। पिछले सप्ता में संक्रमन का इस्तर एक प्रतिशत का रहा है, केस पॉजिटिविटी रेट और पिछले सप्ता, RTPCR की भी जो पॉजिटिविटी की दर है, वो भी घट करके 1.5 प्रतिशत ही रह गई थी 60 साल से जो उपर के हमारे व्यक्ति हैं उनके हिस्सेदारी में उनके प्रतिशत में निरंतर बढ़ोतरी हो रही है और अब ये प्रतिशत 60 साल से उपर वालों का बढ़ करके 10.6 दो प्रतिशत हो गया है तो ये बार-बार मैं अनुरोद कर रहा हूँ कि जो 60 साल से उपर के लोग हैं उनके संक्रमित होने पर जटिलताएं आती हैं लेकिन ऐसा लग रहा है कि लोग इस पर बहुत ध्यार नहीं दे रहे हैं और अपने बुजुर्गों को घर से बाहर वो ले जा रहे हैं निकाल रहे हैं किसी कारिक्रम के लिए किसी और धार्मिक सांस्कृति कारिक्रमों के लिए तो ये जो है ये मैं आपसे बार-बार निवेदन कर रहा हूँ कि जो हमारे बुजुर्ग हैं उन्हें अनावश्य घर से बाहर निकलने के आवश्यक्ता नहीं है और उन्हें साब्धान सतर क्रह करके और हमें भी पूरी साब्धानी बरत के उन्हें संक्रमन से बचाना है जहां एक और उनका संक्रमन में हिस्सा 10.6 दो प्रतिशत है पूरे जितने संक्रमित हुए उनमें से वहीं जितनी मृत्ति हुई उसमें से उनका हिस्सा उनका प्रतिशत 46.04 प्रतिशत है तो इसलिए मेरा निवेदन ये है कि जो हमारे बुजुर्ग हैं या जो लोग पहले से किसी बीमारी से गरस्त हैं या गर्वती महिलाएं या छोटे बच्चे हैं ये घर में ही रहें इतासंभव और संक्रमन से अपने आपको बचाएं कुछ जन्पदों से ऐसी सूचना प्राप्थ हुई है कि जो नीजी प्रयोक्षालाएं हैं वो जो निर्धारित दर है आर्टी पीसियार की जांच का उससे अधिक धन्राशी ले रहें आप जानते हैं कि अगर आप किसी प्रयोक्षाला पर जा करके अपना सैंपल देते हैं तो नीजी प्रयोक्षाला पर जो सरकारी जो प्रयोक्षालाएं हैं जो सरकारी केंदर हैं उसमें जाच बिल्कुल निशुल्ख है और अगर आपको अपनी जाच करानी है तो आप अपने फोन पर अगर आपके पास स्मार्ट फोन है तो गूगल प्ले स्टोर से जो एप है मेरा कोविट केंदर उसको डाउनलोड कर लीजे उस एप से आपको जहां पर भी आप हैं उत्तर प्रदेश में उसमें आपके पांच किलोमेटर के दायरे में कौन से केंदर ऐसे हैं सरकारी जहांकि निशुल्ग जाच हो सकती है आपकी वो आपको पता चल जाता है तो जाकर निशुल्ग जाच आप वहां करवा सकते हैं लेकिन अगर आप जो नीजी प्रयोकशालाएं हैं अगर वहां जाते हैं आर्टी पीसियार की जाच कराते हैं तो प्रयोकशा फुलानीUM के खिलाफ कर्वाई की जाएगे, विदिक कार्वाई तथकाल की जाएगी। ऐसे ही अगर आपके घर से वह सैंपल ले जाते हैं उनके स्टाफ औकर के, तब उन नौशो रुपे की दर आपसे चार्ज कर सकते हैं. 900 रुपय आपसे ले सकते हैं तो अगर आपके घर से सैंपल ले गया है कोई प्रियोक्षाला का स्टाफ तो आपको अधित्तम 900 रुपय का भुक्तान करना अगर उससे ज़्यादा आपसे मांगा जाता है तो हमारे हेल्प लाइन नंबर पर 1800-180-4545 पर या अपने जिले के मुख्य चिकित साधिकारी से कोई शिकायत करिये संपर करिये वैसे प्रियोक्षालाओं के खिलाफ करवाई की जाएगी ऐसे दो-तीन जिलों से ऐसी सूचना प्राफ्ट हुई है कि नीजी प्रियोक्षालाओं के दोआरा अधिक पैसे लोगों से कुछ लोगों से लिये गए है तो अगर ऐसा होता है आपके साथ तो आप उसमें तत्काल हमें सूचना दे सकते हैं उनके खिलाफ हम करवाई करेंगे आप ये भी अवगत है कि भारस सरकार के दोआरा जो United Kingdom से फ्लाइट्स आ रही है उनको रोक दिया गया है 31 तारीख तक फ्लाइट्स पर रोक लगा दी गई है और मेरा निवेदन होगा ऐसे लोगों से जो साथ तारीख के बाद से आए हैं United Kingdom से और उत्तर प्रदेश में आए हैं मेरा आप से अन्रोध होगा कि आप अपनी जाच करवा लीजे क्योंकि जो बात आ रही है कि कोई नया इस्ट्रेन आया है वहाँ तो अपने प्रदेश में संक्रमन बिल्कुल हम नियंतरित रखवाएं इसके लिए हर एक नागरिक को अपना सहयोग करना है तो आप अपनी जाच करवा लीजे जाच के लिए जैसे मनने बताया कि मेरा कोविट के अंदर आप पर जाकर के आप पता कर सकते हैं या अपने जिले के मुख्य चिकट साधिकारी से पूछ सकते हैं या फिर अपने जिले के कोविट कमांड सेंटर से आप जानकारी कर सकते हैं कि कहां आपकी जाच हो सकती है और जिला चिकट साले पर जाच होती है उसके लावा हमने ढेर सारे और स्केंदर भी बना रखें तो अपनी जाच करवा लीजे और अगर आप अभी तत्काल आये हैं तो कम से कम एक सब्ता से दस दिन तक अपने को सेल्फ कॉरंटाइन में रखिए घर में रखिए ताकि आप से किसी और को कोई संक्रमन न मिले इसके लावा अगर आप अन्य यूरोपिय देशों से भी अगर आये हैं साथ तारीके परश्चात तो मेरा आप से अन्रोध होगा कि अगर आप में लक्षन आ रहे हैं तो आप अपनी जाच करवा लें जरूर करवा लें किसी प्रगार के लक्षन हो अपनी जाच करवा लीजिए अगर United Kingdom से आये हैं तब तो आपको अनिवारे रूप से अपनी जाच करवानी है तो आप अनिवारे रूप से अपनी जाच करवाएं हम लोग सब लोग अगर साथान रहेंगे सतर्क रहेंगे तो हमारे प्रदेश में जो संक्रमन नियंतरित हुआ है बिल्कुल ही निचले स्तर पर है उसको हम मेंटेन कर सकेंगे उसे हम और भी हम कम कर सकेंगे लेकिन अगर हम साबधानी नहीं बढ़तेंगे हम लापरवाही करेंगे तो फिर से संक्रमन बढ़ भी सकता है आप जानते हैं कि संक्रमन कम हुआ है समाप्त नहीं हुआ है तो इसलिए बहुत आवश्यक है कि हम साबधानी निरंतर भरते रहें और जो भी संक्रमन को निरंतरित करने के तरीके हैं, संक्रमन की श्रिंखला को रोकने के तरीके हैं, उनको हम पालन करते रहें और इसके लिए अपने हाथ को साबुन पानी से बार बार साफ करते रहना, साधनिक स्थलों पर अपने मुँ और नाक को ढखकर रखना, मास्ट से ढखिये, रुमाल, गमचे, दुपटे से ढखिये, और लोगों से दोगज की दूरी बनाईए, दोगज की दूरी और मास्क है जरूरी इस मंतर का पालन करेंगे तो संक्रमन को निहंत्रित रखेंगे, खुद भी बचेंगे, दुसरों को भी बचाएंगे, साधान रहिए, सतर्क रहिए, चिंता मुक्त रहिए, स्वस्त रहिए और प्रसंद रहिए